National Institute of Electronics and Information Technology शिमला ही माचल प्रदेश में कलर्क, डाटा एंट्री ओपरेटर, जोनिर ओफिसर और स्टेनोग्राफर के पद भरेज जाने वाले हैं इसके लिए आपको online माध्यम से आपधन करना होगा और आपधन करने का link आपको मिल जाएगा description में इसके लिए आपधन करने के जो last date रहेगी वो रहेगी 6 November 2020 बात करते हैं यहाँ पर total number हो vacances की तो यहाँ पर कुल मिला के 11 पत भरे जाने वाले हैं जिसमें पहली post रहेगी clerk कम data entry operator इसके 6 पत भरे जाने वाले हैं इसके लिए आप कम से कम बार भी pass होने चाहिए और आपके पास diploma होना चाहिए computer application का या आपके पास O level का diploma होना चाहिए अगर बात करें यहाँ पर experience की तो आपके पास कम से कम एक वर्ष का अनवफ होना चाहिए साथ में आपके यहाँ पर typing speed बहुत अच्छी होनी चाहिए दोनों ही language में आपकी Hindi और English language दोनों में typing speed आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए मतलब कि 30 words per minute आपकी होनी चाहिए English language में और 25 words per minute आपकी होनी चाहिए Hindi language में second post यहाँ पर है junior officer इसका एक पद fill up होने वाला है मतलब कि एक post यहाँ पर भरी जाने वाली है इसके लिए आप B.com होने चाहिए with second class मतलब कि आपकी कम से कम 55% marks आने चाहिए B.com में third post यहाँ पर है consultant की इसका एक पद fill up होने वाला है और इसके लिए आप M.A.C. या आप PhD होने चाहिए in biotechnology या life science में इसके लिए आपके पास कम से कम 4 वर्ष का work experience भी होना चाहिए बात करते हैं यहाँ आप next post की next post यहाँ पर एगी project manager की इसका एक पद fill up होने वाला है और इसके लिए आप BTEC होने चाहिए और कम से कम आपके पास एक वर्ष का अनुवफ होना चाहिए in project management में next post यहाँ पर junior skills stenographer की इसका एक पद fill up होने वाला है और इसके लिए गर बात करें qualification की तो आप बार भी पास होने चाहिए और आपके पास certificate होना चाहिए standout typist का और कम से कम आपके पास एक वर्ष का अनुवफ होना चाहिए next post यहाँ पर एगी surveyor engineer किसका एक पद fill up होने वाला है और अगर बात करें educational qualification की तो आपके पास ITI का डिपलोमा होना चाहिए in the trade of draftsman और आपके पास कम से कम तीन वर्ष का working experience होना चाहिए बात करते हैं यहाँ पर कि आपको कैसे इसके लिए आविदिन करना होगा देखिए आविदिन करने से पहले आपको यहाँ पर 1000 रुपीस application fees deposit करनी होगी fees के deposit होने के बाद आप यहाँ पर आविदिन कर सकते हैं अगर आप इन पदों के लिए अपना आविदिन करना चाहते हैं तो आविदिन करने का link आपको मिल जाएगा description में और आविदिन करने की last date रहेगी 6 November 2020 इसके लिए notification का link आपको मिल जाएगा description में वहाँ पर जाकर आप इसकी notification को भी पढ़ सकते हैं साथ पर अगर आप हिमाशिल प्रदेश क्रिशी विश्व विद्देल या हिमाशिल प्रदेश विश्व विद्देल शिम्ला के लिए त्यारी कर रहे हैं JOA IT की post के लिए तो इसके लिए आपको यहाँ पर 10 mock test मिलने वाले हैं जो कि अभी special offer में चल रहे हैं मतलब कि आपको यहाँ पर दिवाली offer मिलने वाला है जो 149 रुपीज का आपको यहाँ पर mock test series मिल रही थी वो आपको यहाँ पर 14 November 2020 तक 109 मतलब कि 109 रुपी में आपको यह मिलने वाली है लिंक आपको मिल जाए कर description में वहाँ पर जाकर आप इन 10 mock test को बाई कर सकते हैं तो मिलते की से दूसरी वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत